बिग बोस 12 फेम जसलीन माथूर पिशले कुछ दिनों से अपनी परसनल लाइफ को लेकर काफे सुर्कियों में बनी हुई है बीते दिनों जसलीन ने बताया था कि उन्हें उनका हमसफर मिल गया है जसलीन ने बताया था कि वो बपाल के डॉक्टर अभिनीती गुपता को डेट कर रही है और जल्दी दोनों शादी करेंगे लेकिन अब हाली में खबर आ रही है कि जसलीन ने बॉइफरिंट अभिनीती से ब्रेक अप कर लिया है दोनों अलग हो गए है हाली में मीडिया से बात करते हुए जसलीन ने बताया कि उन्होंने अभिनीती से अलग होने का फैसला कर लिया है और दोनों का ब्रेक अप हो गया है ब्रेक अप की बज़ा एक एक्टरिस ने ये बताई कि हमारी शादी नहीं हो सकती हमारी कुंडली मैच नहीं होती मेरे परिवार वाले कुंडली पर भरोसा करते हैं मैं अपने माता पिता के खिलाफ नहीं जाना चाहती और नहीं उन्हें टेंशन देना चाहती वहीं पर जसलीन ने बताया कि दूसरा कारण है कि ये मैंने भी मैसूस किया है कि हम दोनों मैच नहीं करते अभी नीती का तलाग का केस भी चल रहा है जो बहुत लंबा जाने वाला है इसलिए ये कहना सही है कि हम एक दूसरे के लिए नहीं बने वहीं आपको बताते हैं कि जसलीन और अभी नीती की मुलाखात अनूब जलोटा ने करवाई थी काम की बात करें तो जसलीन बीग बॉस सीजन बारा में नजर आ चुकी है और इसमें वो अनूब जलोटा की गल्फरिंड की तौर पर भी नजर आ चुकी है वहीं जसलीन को बीते दिनो बिक बॉस 13 फिम पारस चौबरा के स्वंबर शो मुझसे शादी करोगे में नजर आई थी उस शो में जसलीन पारस से शादी करने के लिए गए थी शाला की यह शो सूपर हिट नहीं हो पाया और नहीं जसलीन का पारस से स्वंबर हुआ वहीं आपको बता दे कि जुसलीन अपने बॉइफरिंस को लेकर काफिर सुर्खियों में रहती है कभी वो कहती हैं कि वो शादी शुदा है कभी वो कहती हैं कि वो शादी करने वाली है ऐसी खबरों से जुड़ो रहने के लिए देखते रहें नेक्स नए लाइफ रिपोर्ट्स और मैं हूँ आपकी सादी का कौर